हे गाइस, तो कैसे हो आप सब? आप सबका फिर स्वागत हमारी एक नई वीडियो में। सो, जैसे कि आप सबको पता होगा कि आजकल जो की है आपके पैन कार्ड के साथ आपके आधार कार्ड को लिंक कराना कितना ज्यादा जरूरी हो गया है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी जो की है बहुत ज्यादा प्रेशर बना रखा है आम जनता के ऊपर कि फटाफट जो की है आप अपने पैन कार्ड को अपने आधार कार्ड के साथ लिंक कराओ, ठीक है। और जैसे कि आपको पता ही होगा कि अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नया रूल भी लाया है कि thirty first March two thousand twenty three से पहले पहले आपको अपने पैन कार्ड को अपने आधार कार्ड के साथ लिंक करा देना है, ठीक है। अगर आप thirty first March two thousand twenty three से पहले पहले अपने पैन कार्ड के साथ अपने आधार कार्ड को अगर लिंक नहीं करा पाते हो तो आपका जो पैन कार्ड है वो इनवैलिड हो जाएगा, मतलब आपका पैन कार्ड जो कि है वो बंद कर दिया जाएगा। और उसके बाद जो कि आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने वाली है, जैसे कि आपके बैंक अकाउंट में आप ज्यादा कैश वगैरह डिपॉजिट नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपका बैंक अकाउंट भी थोड़ी देर में ब्लॉक हो जाएगा, थोड़ी देर में ब्लॉक हो जाएगा और बाकी एफ डी वगैरह नहीं करा पाओगे। और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होगी कैश रिलेटेड या बैंक फाइनेंशियल चीजें से रिलेटेड, जितनी भी चीजें आपकी चलती है पैन कार्ड के थ्रू, तो सब जगह आपका आस्ते आस्ते जो कि है काम खराब होने लग जाएगा पैन कार्ड की वजह से, ठीक है। तो आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आपका जो पैन कार्ड है वो चालू रहे, और आपका पैन कार्ड तभी चालू रहेगा कि आप जब आपका पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक होगा, ठीक है। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं सिखाने वाला हूँ कि आप पैन कार्ड के साथ अपना आधार कार्ड लिंक कैसे कर सकते हो, पर बेसिकली मैं आपको इस वीडियो में ये सिखाऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपका पैन कार्ड आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है या नहीं, ठीक है। क्योंकि कितने लोग जो कि है लिंक करा रखे होते हैं पहले ही, या कितने लोग का जब पैन कार्ड बनता है उसी समय आधार कार्ड के साथ लिंक किया रहता है, पर उन लोगों को पता नहीं रहता है कि भाई उन लोगों का जो पैन कार्ड है वो आधार कार्ड के साथ लिंक है या नहीं। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्टेप सिखाने वाला हूँ, पूरा प्रोसेस सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप घर पे बैठे बैठे अपने Mobile Phone से कैसे चेक कर सकते हो कि आपके पैन कार्ड के साथ आपका आधार कार्ड लिंक है या नहीं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने घर में जहां पे भी आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड रखा है, सबसे पहले वो दोनों चीज आपको निकाल लेना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा पैन कार्ड और मेरा आधार कार्ड दोनों मैंने निकाल लिया है। अब आपको क्या करना है, खाली ये आप कार्ड का जो कि है दोनों का आपको नंबर का जरूरत पड़ेगा। जैसे कि आपको पता होगा पैन कार्ड पे आपका एक नंबर दिया रहता है जो कि आपका परमानेंट अकाउंट नंबर जिसको बोला जाता है, ठीक है। तो पैन कार्ड का नंबर को आप नोट करके रख लो कहीं पे, और आपका जो आधार कार्ड का नंबर रहता है उसको भी कहीं नोट करके रख लो, ठीक है। वही दो चीज का जरूरत पड़ेगा, पैन कार्ड का नंबर और आधार कार्ड का नंबर। उसी के बेसिस पे जो कि आपका पता चल जाएगा कि आपका पैन कार्ड के साथ आपका आधार कार्ड लिंक है या नहीं, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते प्रैक्टिकली सीख लेते हैं कि कैसे करके आपको चेक करना है कि आपका पैन कार्ड के साथ आपका आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। सो गाइस, तो सबसे पहले आपको अपने फोन में गूगल क्रोम खोल लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अपने फोन में गूगल क्रोम खोल लिया। अब इधर आपको गूगल में इधर सर्च कर लेना है इनकम टैक्स, ठीक है। आप इनकम टैक्स लिख के इधर सर्च कर देना। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे स्टेप्स को फॉलो करना, आप चेक कर पाओगे कि आपका आधार कार्ड के साथ आपका जो पैन कार्ड है वो लिंक है या नहीं। तो आप इनकम टैक्स लिख के इधर सर्च कर देना और आपके सामने में जो कि ये वाला वेबसाइट आएगा, ठीक है, इनकम टैक्स का। आप ये वाले वेबसाइट पे क्लिक करना, सेम जो ये वेबसाइट है इसको खोल लेना। अब ये वेबसाइट को आप खोलोगे तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लिंक आधार स्टेटस, आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। लिंक आधार स्टेटस पे आप क्लिक करोगे तो आपका ये पेज लोड लेगा, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक ये लोड लेता है, ठीक है।
तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो पेज है लोड ले लिया है, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, ये लोड लेने के बाद, एक मिनट, हाँ, ये लोड लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो कि आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, यहाँ पे जो कि आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड निकाल लेना है, उस पर नंबर लिखा होगा आपका एंटर कर देना है, ठीक है। तो इधर आप पैन कार्ड नंबर अपना डाल देना और यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपने इधर पैन कार्ड नंबर डालते हैं। सो गाइस, तो जैसे कि आप देख सकते हो हमने जो कि अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे डाल दिया है। अब इधर नीचे वाले बॉक्स में हम लोग को अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है, ठीक है। याद रखना है जो आप पैन कार्ड नंबर डालोगे और जो आधार कार्ड नंबर डालोगे वो सेम पर्सन का रहना चाहिए, मतलब जिसका पैन कार्ड है उसी का आधार कार्ड नंबर भी आपको इधर एंटर करना है, ठीक है। सो गाइस, तो जैसे कि आप देख सकते हो हमने जो कि अपना आधार कार्ड नंबर भी डाल दिया। अब ये पैन कार्ड और आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आपको सिंपली इधर क्या करना है, इधर नीचे एक बटन देखने को मिलता है व्यू लिंक आधार स्टेटस, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर देना है। बटन पे आप क्लिक करोगे तो इधर जो कि आपके सामने एक पॉपअप स्क्रीन आ जाएगा, यहाँ पे आपको शो कर देगा कि आपका आधार कार्ड के साथ आपका पैन कार्ड लिंक है या नहीं। जैसे कि हमारे केस में दिखा रहा है your pan card और फिर जाके हमारा पैन कार्ड नंबर दिया है is already link to given Aadhaar और फिर हम लोग का आधार कार्ड नंबर दिया हुआ है, ठीक है। तो मतलब इधर बता रहे हैं कि हम लोग का जो पैन कार्ड है, हम लोग का पैन कार्ड के साथ हमारा आधार कार्ड ऑलरेडी लिंक्ड है, ठीक है। अगर आपका पैन कार्ड के साथ आधार कार्ड लिंक नहीं होगा तो इधर ही मैं आपको दिखा देगा कि आपका पैन कार्ड के साथ आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है, ठीक है। तो इधर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा क्लियरली लिखा गया कि हमारा लिंक्ड है। अगर लिंक लिखा देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपका पैन कार्ड एकदम एक्टिव रहेगा, ठीक है। पर आपका अगर इधर दिखाते हैं कि पैन कार्ड के साथ आधार कार्ड अगर लिंक नहीं है बता रहा है, ठीक है, तो आपको जो की है बहुत ज्यादा अलर्ट हो जाना है और आपको पैन कार्ड के साथ आधार कार्ड जो की है thirty first March two thousand twenty three से पहले पहले लिंक करा लेना है। और अभी अगर आप लिंक कराने भी जाओगे ना thirty thirty first March two thousand twenty three से पहले, तो आपको जो कि हो सकता है कि हज़ार रुपया का आपको पेनल्टी भी देना पड़े, ठीक है, वन थाउजेंड रुपीज़ का, क्योंकि गवर्नमेंट आपको बहुत सालों से बोल रही है मतलब कि सब इंडियन पब्लिक को, पर बहुत सारे लोग अभी तक लिंक नहीं कराए, तो इसलिए गवर्नमेंट जो की है परेशान होकर आप वन थाउजेंड रुपीज़ का चार्ज भी लगा रखी है, ठीक है, फाइन। और अगर आप थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद लिंक कराने जाओगे तो हो सकता है कि आपका लिंक भी ना हो, आपका पैन कार्ड ही सीधा रद्द हो जाए, ठीक है। तो इसलिए जो कि फटाफट लिंक करा लेना आपका अगर लिंक नहीं है तो। I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, नीचे में लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है। तो मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।